दोस्तों, आज हम पशुओं में पाए जाने वाली Degnala disease के बारे में पूरे डिटेल से डिस्कशन करने वाले हैं। इसे पूंछ कटवा डिजीज़ के नाम से भी जानते हैं। इस बीमारी की फील्ड में काफ़ी भ्रांतियां हैं, तो कुछ लोग ये मानते हैं कि ये पैरासाइट से होती है, परंतु कुछ बुज़ुर्ग लोग इसके अंदर पहले जो ट्रीटमेंट की पद्धति अपनाते थे कि आंख के अंदर छोटा चीरा या कट लगाने से इस बीमारी को ठीक किया जा सकता है, परंतु यह बीमारी fungus से होती है। और fungus में यदि देखा जाए तो Fuserium स्पीसीज़, Pinicillum स्पीसीज़ और Aspergillus स्पीसीज़, तो ये जब fungus अपना टॉक्सिन प्रोड्यूस करती है जिसे माइकोटॉक्सिन कहते हैं, तो उससे ये बीमारी होती है। वैसे तो यह बीमारी जब जो पशुओं का चारा है उसमें यदि fungus लग जाती है और वो fungus वाला चारा यदि वो पशु खाता है तो उससे ये बीमारी हो जाती है, परंतु ज़्यादातर यह बीमारी paddy straw खाने से होती है। जब हम paddy straw को अर्ली स्टेज पर काट लेते हैं या जब वह हरा होता है तो उसमें मॉइस्चर ज़्यादा रहता है, तो वह उस कंडीशन के अंदर उसमें मोल्ड या fungus की ग्रोथ हो जाती है। इस fungus की वजह से वहाँ एक टॉक्सिन बनता है और उस टॉक्सिन को माइकोटॉक्सिन कहते हैं। इस टॉक्सिन की वजह से यह समस्या आती है। या paddy straw को अच्छे से नहीं सुखाते तो भी मॉइस्चर की वजह से वहाँ पे fungus की ग्रोथ हो जाती है, या paddy straw को पानी वाले जगह पे रख देते हैं तो भी मॉइस्चर की वजह से वहाँ पे fungus लग जाएगी और उस fungus से टॉक्सिन बनेगा और वो टॉक्सिन जिसे हम माइकोटॉक्सिन कहते हैं, तो वो टॉक्सिन वाला फीड यदि वो animal खाता है तो वो उसके इंटेस्टाइन में जाएगा और इंटेस्टाइन से वो ब्लड स्ट्रीम में आता है और उसके बाद उस पशु में क्लिनिकल साइन जो आते हैं वो आने लग जाते हैं। यह बीमारी ज़्यादातर हम देखते हैं कि जो कमज़ोर पशु है या जिनकी इम्यूनिटी कमज़ोर है या जिन पशुओं के अंदर हीमोग्लोबिन लेवल डाउन है या पैरासाइटिक लोड बहुत ही ज़्यादा है, वो animal यदि ये fungus वाला फीड खाते हैं तो उनमें इस बीमारी के होने का चांस ज़्यादा होता है। animal की बॉडी में माइकोटॉक्सिन का क्या प्रभाव होता है, तो यह टॉक्सिन ब्लड वेसल्स की एंडोथीलियम को स्पाज्म करता है, वह उस एंडोथीलियम को डैमेज कर देता है, जिसके कारण वहाँ वासो कंस्ट्रिक्शन होता है और साथ में थ्रोम्बो इम्बोलाई बनाता है। साथ में यह टॉक्सिन स्किन की इलास्टिन व कोलेजन को भी डैमेज करता है, जिससे animal की Extrimity वाले जो पार्ट हैं या अंग हैं उनमें ब्लड की सप्लाई रुक जाएगी और ब्लड की सप्लाई रुकने से उस अंग स्पेसिफिक अंग में ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं होगी और जब ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं होगी तो वो अंग जो होता है वो डेड हो जाएगा, अर्थात डैमेज हो जाएगा और वो पार्ट गलने लगता है, सड़ने लगता है और अंत में उस शरीर के से हिस्से से अलग होकर गिर जाता है।
पशुओं में Extrimity वाले पार्ट जैसे कान, पूंछ या टीट के अंदर वहाँ पे वासो कंस्ट्रिक्शन होता है, अर्थात वहाँ की ब्लड वेसल संकुचित होती है तो उस कंडीशन में उन अंगों में ब्लड की सप्लाई नहीं होगी और जब ब्लड की सप्लाई नहीं होगी तो वहाँ पे ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं हो पाएगी, जिसके कारण वे अंग पापड़ की तरह सूखने लगेंगे, अर्थात डेड हो जाएंगे और वहाँ से कट कर गिर जाते हैं। यदि यही लक्षण पूंछ के अंदर या टेल में आते हैं तो उस कंडीशन में वहाँ पे बाल झड़ने लग जाते हैं, उस एरिए का रंग नीला पड़ जाता है, पूंछ में क्रैक्स बनते हैं, अर्थात गैंग्रीन हो जाता है। कुछ पशुओं में इस बीमारी से स्किन डैमेज हो जाती है, अर्थात वहाँ के एरिए के अंदर गैंग्रीन हो जाती है और वहाँ की स्किन जो है वो स्लफ होकर गिरने लगती है। ज़्यादातर इस बीमारी के अंदर जो लक्षण होते हैं वो सर्दी अर्थात ठंड के मौसम में देखने को मिलते हैं, क्योंकि सर्दी के मौसम के अंदर भी पेरिफेरल ब्लड वेसल्स के अंदर वासो कंस्ट्रिक्शन होता है और साथ में यदि ये माइकोटॉक्सिन युक्त फीड पशु ने खाया है तो इस कंडीशन के अंदर ये टॉक्सिन भी वासो कंस्ट्रिक्शन करता है और ठंड के मौसम में भी वासो कंस्ट्रिक्शन यदि होता है तो इस प्रकार के लक्षण देखने को मिलते हैं। अब यदि यह बीमारी पशुओं में हो जाती है तो उसका इलाज कैसे करते हैं या इसकी रोकथाम हम कैसे कर सकते हैं। इसमें हम जो fungus युक्त फीड है या paddy straw फीड है जिसमें fungus लगा है तो उसको हमको बिल्कुल स्टॉप कर देना चाहिए, अर्थात पशु को वो नहीं खिलाना चाहिए। यदि हमें पता है कि हमारा जो फीड है वो ख़राब है, उसमें fungus है, तो उस कंडीशन के अंदर हम उस फीड का सोडियम हाइड्रोक्साइड से ट्रीटमेंट करते हैं और ट्रीटमेंट के बाद ही उस फीड को पशुओं को खिलाना चाहिए। एक इसमें मार्केट में काफ़ी टॉक्सिन बाइंडर फीड या सप्लीमेंट्स आते हैं, वो पशु को इसमें हम देते हैं ताकि इस टॉक्सिन के प्रभाव को कम किया जा सके। एक इसमें Vasodilator ड्रग्स का भी यूज़ करते हैं ताकि ब्लड वेसल्स को डायलेट हो जाए और प्रॉपर वे के अंदर Extrimity के अंदर ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ जाए। साथ साथ हम उस पशु को लिवर टॉनिक भी देते हैं और लिवर टॉनिक जो होता है वो टॉक्सिन की मेटाबॉलिज्म को फास्ट कर देता है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा टॉक्सिन जो शरीर से बाहर निकल जाए। ट्रीटमेंट के तौर पर कुछ ऑइंटमेंट का भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि Heparin ointment व नाइट्रोग्लिसरीन ऑइंटमेंट आते हैं, उनकी उस एरिए के अंदर मसाज करते हैं ताकि वहाँ की जो पेरिफेरल Blood circulation है वो बढ़ जाए। जिस अंग विशेष के अंदर इस बीमारी के लक्षण आते हैं वहाँ पे गर्म मसाज भी कर सकते हैं। गर्म मसाज करने से वहाँ पे पेरिफेरल Blood circulation बढ़ जाता है और उस अंग विशेष को ऑक्सीजन की सप्लाई प्रॉपर वे में होने लगती है, जिससे रिकवरी के चांस बढ़ जाते हैं। इसमें सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन से बचने के लिए हम ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स का भी यूज़ कर सकते हैं।
दोस्तों, Degnala disease के बारे में यह जानकारी यदि आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।